कहते हैं कि हर एक इंसान के दो चेहरे होते हैं, एक वो चेहरा जो वो सामने से लोगों को दिखाता है और एक वो मुखौटा जो वो पहने रहता है। इस समय हम दिल्ली में खड़े हुए हैं जहां पर G20 की समिट होने वाली है और इस G20 की समिट के आसपास का एरिया जब हमने खंगाला तो हमें ये समझ में आया कि भारत के भी इंसानों की तरह दो मुखौटे हैं। एक वो चेहरा जहां पर भारत बहुत स्वच्छ दिखाई देता है, जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं, जिसको देखने से ऐसा लगता है कि भारत में गरीबी 2014 के बाद बिल्कुल ख़त्म कर दी गई, और एक वो चेहरा भारत का जहां पर हम जब जाते हैं तो हमें समझ आता है कि नहीं, मामला कुछ और ही है। इस वक्त हम दिल्ली के भैरव नगर इलाके में खड़े हुए हैं, जो कि प्रगति मैदान से कुछ ही दूरी पर है, जहां पर G20 की समिट होने वाली है। और इस G20 की समिट के आसपास का एरिया Slum areas है, जहां पर अभी हम खड़े हैं, जहां पर लोगों को आने जाने की बहुत परेशानी हो रही है। दिल्ली में 9 और 10 को G20 summit है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा शहर बंद कर दिया गया है। लेकिन इसी के अलावा आज भी, यानी कि 6 तारीख को जब हम खड़े हुए हैं, तो भी लोगों को, आम आदमियों को जाने नहीं दिया जा रहा। क्यों नहीं जाने दिया जा रहा, हम इनसे बात करेंगे, इनकी समस्याओं को जानेंगे और समझेंगे। हमारे साथ धर्मेंद्र जी मौजूद हैं इस समय और हम इनसे जानेंगे कि क्या समस्या आ रही है, पुलिस इनको क्यों रोक रही है आने जाने से।
एक्चुअली सर रास्ता यहाँ पे दो रास्ते हैं। एक रास्ता वो पार्किंग से है, वो रास्ता permanently at least fifteen to twenty days हो गया क्लोज कर दिया। ये रास्ता है, इस रास्ते को दिया गया था कि हम लोग आएंगे जाएंगे, अभी जब तक पाबंदी पूरी तरीके से बंद नहीं होता।
जी।
आठ नौ दस समय सबको दिया गया कि तीन दिन परमानेंटली ब्लॉक रहेगा, लेकिन अभी कोई ब्लॉक करने का रीज़न समझ में नहीं आया कि हम लोग आएंगे और जाएंगे कहाँ से।
हम्म।
ये एक प्राइवेट रास्ता है।
जी।
सुबह स्कूल में बच्चों को छोड़ना है तो समस्या, अभी लेके आना है बच्चों को। स्कूल वालों ने साफ साफ लिख में लिखित में दिया है कि एक बजे के बाद स्कूल की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि आप अपने बच्चे को स्कूल से क्यों नहीं लेके गए।
हम्म। किस स्कूल में है?
ये यहाँ पे सर्वोदय विद्यालय कन्या विद्यालय है भंडारा रोड में खान मार्केट के पास, वहाँ पे बच्चे पढ़ते हैं। अभी मैं यहाँ पे करीब दो घंटे से वेटिंग कर रहा हूँ और सौ एक सौ बारह पे कॉल भी किया है, दो तीन चार लोग भी आए, एस I साहब भी आए, लेकिन हमारा थाना जो लगता है तिलक मार्ग, वहाँ पे भी बात हुई। उन्होंने बोला कि यहाँ पे किसी ए सी पी साहब की परमानेंटली ऑर्डर है बंद करने का।
हम्म।
अगर सर बंद करने का ऑर्डर है तो हमें कहीं और से रास्ता दिया जाए ताकि हमारे को कोई प्रॉब्लम हो, इमरजेंसी पड़ जाए, मेडिसिन के लिए कोई मर रहा हो अंदर, तो हम कहाँ से जाएंगे। ये भी समस्या उनको देखनी चाहिए और समझना चाहिए कि हम लोग भी इंसान हैं, कीड़े मकोड़े तो है नहीं कि हम यहीं बंद रहेंगे।
पुलिस वालों की आपसे बात हुई है क्या फ़ोन पर? उनका क्या कहना है? एसएचओ साहब का क्या कहना है तिलक नगर के?
एस एच ओ साहब का ये कहना है कि जो है आप आके यहाँ अप्लीकेशन दीजिए।
जी।
हम्म। अब बताओ रास्ते रास्ता के लिए हम अप्लीकेशन दें, हमें कोई इमरजेंसी पड़ जाए तो हम किधर से निकलेंगे?
मतलब थाने में आकर के एप्लीकेशन दे, थाने में आकर के एप्लीकेशन उन्होंने मांगी है, वो नहीं आ सकते यहाँ पे।
हाँ हाँ मांगिए, वो नहीं आ रहे हैं।
तो आपने जैसा कि सुना कि एसएचओ साहब का ये कहना है कि आप थाने में आइए, एप्लीकेशन दीजिए, तब हम रास्ता आपके लिए खोलेंगे। ये इस देश की हकीकत है। G20 के समिट में इस देश में दुनिया भर के वर्ल्ड लीडर्स आ रहे हैं, उनको इस देश की खूबसूरती दिखे, इसके लिए सारी जितने भी इंतज़ाम थे सब कर दिए गए हैं। लेकिन इस देश का जो आम नागरिक है, जिससे भारत की पहचान है, वही आज सबसे ज़्यादा प्रताड़ित किया प्रताड़ित किया जा रहा है प्रशासन के द्वारा, पुलिस के द्वारा। ये कैसी G20 का समिट है, हम नहीं समझ सकते। कैमरा पर्सन सुमित चोपड़ा के साथ molitics के लिए मैं अभिनव कुमार, नमस्कार।